Welcome to tiger with SAH. दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूपीपीएससी की भर्ती राज्य कृषि सेवा STA के बारे में और जिला उद्यान अधिकारी मतलब डीएचओ इतने पदों पर होगी भर्ती और इस महीने जारी होगा विज्ञापन, इसके बारे में जानकारी दी जाएगी और TGT PGT EXAM DATE के बारे में जानकारी दी जाएगी। तो वीडियो को लास्ट तक पूरा देखिए, पूरी बात समझ में आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो को, देखते हैं क्या इसमें। सबसे पहले एक जानकारी दे देते हैं TGT PGT एग्जाम के बारे में। तो देखिए दोस्तों, न्यूज़पेपर में खबर निकल के आई है, छः महीने से भर्ती तो दूर परीक्षा तक नहीं हुई, मुख्यमंत्री के कहने के बाद भी समय से पूरी नहीं हो पा रही है भर्तियां। तो यहाँ पे पूरी जानकारी दी गई है ये असिस्टेंट प्रोफेसर को लेके, TGT PGT को लेके। तो यहाँ पे अधिकारी लोगों का कहना है क्या है, पूरी जानकारी आप लोगों को दे देते हैं। देखिए, मुख्यमंत्री ने घोषणा की थी कि विज्ञापन जारी होने की तिथि से छः माह के भीतर भर्ती प्रक्रिया पूरी कर ली जाए। भर्ती तो दूर छः माह में परीक्षा भी नहीं कराई जा सकी है। असिस्टेंट प्रोफेसर और TGT PGT भर्ती विज्ञापन जारी होने के बाद डेढ़ साल से अधिक समय से अटकी हुई है और अशासकीय सहायता प्राप्त महाविद्यालयों में असिस्टेंट प्रोफेसर के एक हज़ार सत्रह पदों और अशासकीय सहायता प्राप्त माध्यमिक विद्यालयों में सहायक अध्यापक मतलब टीजीटी एवं प्रवक्ता पीजीटी के चार हज़ार एक सौ तिरसठ पदों पर भर्ती के लिए आवेदन की प्रक्रिया अगस्त 2022 में ही पूरी हो चुकी है। नए शिक्षा सेवा चयन आयोग के गठन के इंतजार में अभी तक इन भर्तियों के लिए परीक्षा की तिथि भी घोषित नहीं की जा की जा सकी है। और अभ्यर्थियों का कहना है कि जब अब आवेदन लिए गए थे तब उच्चतर शिक्षा सेवा चयन आयोग में अध्यक्ष और सदस्य थे। ठीक है, तो अगर उसी समय परीक्षा करा ली गई होती तो अब तक चयनित अभ्यर्थियों को नियुक्ति भी मिल गई होती। वहीं आवेदन की प्रक्रिया पूरी होने के बाद माध्यमिक शिक्षा सेवा चयन बोर्ड में अध्यक्ष थे, लेकिन सदस्यों की संख्या काफ़ी कम थी। तो आप लोगों का TGT PGT का एग्ज़ाम जो है वो अभी ऐसी कोई उम्मीद नहीं है कि जल्द ही करवा लिया जाए। तो अभी तो आप देख सकते हैं, जब उसी टाइम ये भर्ती एग्ज़ाम करवा लिया गया होता तो आप लोगों का अभी तक नियुक्ति पत्र मिल गया होता, लेकिन अभी अध्यक्ष हैं आयोग में और सदस्य सदस्यों की संख्या जो है वो काफ़ी कम है। ठीक है, इसीलिए आप लोगों का एग्ज़ाम नहीं करवाया जा रहा है। और जब सदस्यों की संख्या पूर्ण हो जाएगी, नए सदस्य ज्वाइन कर लेंगे, तो आप लोगों का एग्ज़ाम करवाया जाएगा। आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं यूपीपीएससी की भर्ती राज्य कृषि सेवा STA जिला उद्यान अधिकारी इतने पदों पर भर्ती इस महीने जारी होगा विज्ञापन। तो दोस्तों, मैंने आप लोगों को इसके बारे में जानकारी दी थी। आप लोगों का विज्ञापन जो है वो नवंबर या दिसंबर में जारी हो जाएगा। और पहले तो जानकारी ये थी दोस्तों कि इसका अक्टूबर स्टार्टिंग में ही, अक्टूबर नवंबर में, अक्टूबर लास्ट या नवंबर स्टार्टिंग में ही जारी होना था विज्ञापन। लेकिन इसमें प्रॉब्लम ये आ रही है कि ओटीआर भी होना है और इसमें जो नए विषय, जो इसमें दो तरह की भर्तियां होती हैं। देखिए, एक तो राज्य कृषि सेवा मतलब जिसमें सभी लोग आवेदन करते हैं, ग्रेजुएशन लेवल की होती हैं, और दूसरी होती है STA मतलब सीनियर टेक्निकल असिस्टेंट, जिसमें एमएससी मांगा जाता है। और हर भर्ती के लिए अलग-अलग SYLLABUS होता है इसमें, जैसा कि पिछले नोटिफिकेशन में था। जैसे डीएचओ की भर्ती थी, जिला उद्यान अधिकारी की, तो उसमें अलग SYLLABUS था, और जो STA की थी टेक्निकल असिस्टेंट की, उसमें अलग SYLLABUS था। तो अलग भर्तियों के लिए अलग SYLLABUS के लिए शासन से मंजूरी ली जा रही है। और दूसरी प्रॉब्लम जो आ रही है वो ओटीआर को लेके आ रही है। तो जो भर्तियां निकाली गई हैं यूपीपीएससी के द्वारा, अभी तक उनमें छात्र आवेदन नहीं कर पा रहे हैं। ओटीआर की वजह से वेबसाइट काफ़ी बिजी हो जाती है, छात्र ओटीआर ही नहीं कर पाते हैं। इसीलिए आपने देखा होगा एपीएस की डेट जो है वो तीसरी बार बढ़ाई गई, लास्ट डेट जो है वो तीसरी बार बढ़ाई गई एपीएस की। और अब सबसे बड़ी भर्ती आरओ एआरओ का आवेदन लिया जा रहा है, तो उसकी भी डेट आगे और बढ़ा दी जाएगी, ऐसी पूरी संभावना है, क्योंकि ओटीआर नहीं हो पा रहा है और छात्र आवेदन नहीं कर पा रहे हैं। तो जब पिछली भर्तियां जिनमें आवेदन चल रहे हैं उसमें ही आवेदन करने में दिक्कत आ रही है, तो और नई भर्ती निकाल के और ज़्यादा वेबसाइट बिजी नहीं करना चाहता आयोग, इसीलिए विज्ञापन इसका थोड़ा सा लेट आएगा, लेकिन आएगा, आप लोग निश्चिंत रहिए। तो नवंबर लास्ट या दिसंबर स्टार्टिंग तक आप लोगों को इसका विज्ञापन देखने को मिल सकता है। इससे संबंधित आज न्यूज़पेपर में न्यूज़ निकल के आई है, आप लोगों को बता देते हैं। तो देखिए, न्यूज़पेपर में खबर निकल के आई है, राज्य कृषि सेवा एक सौ पचहत्तर पदों पर होगी भर्ती, यूपीपीएससी को मिला अध्याचन, पाठ्यक्रम में किया जा रहा बदलाव। तो पाठ्यक्रम में यहाँ पे बदलाव किया जा रहा है, ऐसी न्यूज़ निकल के आई है। तो बदलाव इसलिए किया जा रहा है क्योंकि जो ग्रेजुएशन लेवल की वैकेंसी होती है उसमें तो वही रहेगा पाठ्यक्रम, जो STA होती है तो उसमें बदलाव हो सकता है, आप लोगों को देखने को मिल सके, या हो सकता है ग्रेजुएशन और STA का एक ही SYLLABUS बना दिया जाए। तो आगे इसमें वेट कर लीजिए, देखिए क्या होता है, जो भी अपडेट होगी आप लोगों को बताया जाएगा। आगे और भी न्यूज़ लिखी हुई है, सहायक अभियंता के डेढ़ सौ पदों पर अध्याचन मिला और बढ़ सकती है आर ओ ए आर ओ की आवेदन तिथि, जो कि मैं आप लोगों को पहले बता चुका हूँ। और ये एक नहीं कई न्यूज़पेपर में निकल के आई है, तीन साल से नहीं आई कृषि भर्ती छात्रों को संशोधन का इंतजार। और ये देखिए, राज्य कृषि सेवा के एक सौ पचहत्तर पदों पर होगी भर्ती, पाठ्यक्रम में हो रहा बदलाव, और राज्य कृषि सेवा के एक सौ पचहत्तर पदों पर होगी भर्ती। तो ये न्यूज़पेपर में कई न्यूज़पेपर में निकल के आया है। और बात कर लेते हैं पदों की संख्या के बारे में, तो इसके लिए पूरी न्यूज़ एक बार पढ़नी पड़ेगी और यहाँ पे आप लोगों को बता देते हैं।
देखिए यहाँ पे ये पूरा लिखा हुआ है, उत्तर प्रदेश लोक सेवा आयोग यूपीपीएससी को शासन से सम्मिलित राज्य कृषि सेवा भर्ती के लिए एक सौ पचहत्तर पदों पर अधियाचन मिला मिला है, ठीक है। और हालांकि कुछ पदों पर भर्ती के लिए पाठ्यक्रम संशोधित किया जा रहा है। तो मैंने भी आप लोगों को बताया कि कुछ पदों पर भर्ती के लिए पाठ्यक्रम संशोधित किया जा रहा है। जो ग्रेजुएशन लेवल की होती है, जो डीएचओ आई थी जैसे कि आप लोगों की, तो उसमें वही रहने वाला है। STA में आप लोगों को बदलाव देखने को मिल सकता है। आगे लिखा हुआ है कि संशोधित पाठ्यक्रम संशोधित पाठ्यक्रम को शासन से मंजूरी मिलते ही आयोग इस भर्ती का विज्ञापन जारी कर देगा। आयोग ने तीन साल पहले दिसंबर 2020 में राज्य कृषि सेवा पाँच सौ चौंसठ पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया था। इसके बाद इन पदों पर कोई भर्ती नहीं हुई है। तो आयोग ने 28 जुलाई 2023 को सूचना प्राप्त की थी। सम्मिलित राज्य कृषि सेवा एपीएस अपर निजी सचिव और आर ओ ए आर ओ की भर्ती जल्द ही संभावित। इसके बाद आयोग की ओर से एपीएस और आर ओ ए आर ओ भर्ती का विज्ञापन जारी किया जा चुका है और अब सम्मिलित राज्य कृषि सेवा भर्ती का विज्ञापन जारी होना है, तो इसका इंतज़ार है। और एपीएस भर्ती के माध्यम से होती थी तो बस 2020 में ये पीसीएस भर्ती के माध्यम से 2020 में पहले ये पीसीएस भर्ती के माध्यम से इसमें पदों की संख्या जुड़ी रहती थी और अब ये अलग से कृषि पर पीसीएस के लेवल की परीक्षा करवाई जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे क्या लिखा हुआ है दोस्तों, अब आगे गौर करने की है। अब दूसरी बार राज्य कृषि सेवा पदों पर अलग से भर्ती होने जा रही है। इस बार आयोग को इस भर्ती के लिए कुछ नए पदों का अधियाचन मिला है, जिनके लिए पाठ्यक्रम में परिवर्तन किया जा रहा है। तो देखिए, मैंने अभी आप लोगों को बताया जो ग्रेजुएशन लेवल की है उसमें सेम रहेगा पाठ्यक्रम। जो STA होता है अलग-अलग विभाग की ये वैकेंसी होती है, अलग-अलग इसमें जो है SYLLABUS रखा गया था। तो अब जो नए विभागों की भर्ती आएगी तो उसके पाठ्यक्रम में बदलाव करना ही होगा, ये नॉर्मल सी बात है, ठीक है। और इसके लिए आयोग की इस भर्ती के लिए कुछ नए पदों का अधियाचन मिला है, जिनके लिए पाठ्यक्रम में परिवर्तन किया जा रहा है। तो जो नए अधियाचन नए विभागों को मिले हैं उनमें ही परिवर्तन होगा SYLLABUS में, ठीक है। प्रक्रिया पूरी होने के बाद ही आयोग भर्ती का विज्ञापन जारी करेगा, तब तक पदों की संख्या भी बढ़ सकती है। तो दोस्तों, अब आप लोगों में से कुछ लोग बोलेंगे कि मैंने आप लोगों को बताया था कि 300 के आसपास पद आएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे 175 ही पद लिखे हुए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये साफ-साफ लिखा हुआ है पदों की संख्या बढ़ सकती है, तो आगे इसमें पदों की संख्या बढ़ जाएगी, ऐसी पूरी उम्मीद है। और आप लोग अभी तक आयोग को जो है एक सौ पचहत्तर पदों का अधियाचन मिल चुका है और आगे और पदों की संख्या बढ़ेगी और इसमें नया अधियाचन जुड़ जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा इसमें इससे पूर्व सम्मिलित राज्य कृषि परीक्षा 2020 के तहत सात प्रकार के पाँच पदों पर भर्ती के लिए विज्ञापन जारी किया जा गया था। चयन तीन चरणों में प्रारंभिक परीक्षा, मुख्य परीक्षा और इंटरव्यू के माध्यम से किया गया था। इंटरव्यू जो था वो graduation level group A group A की पोस्ट के लिए था, ठीक है, ग्रुप ए की पोस्ट के लिए था। और जो ग्रुप बी की पोस्ट थी, ग्रुप ग्रुप बी की पोस्ट थी, उनमें इंटरव्यू नहीं था, STA की पोस्ट, ठीक है। तो आशा करते हैं आप लोग पूरी जानकारी समझ गए होंगे। एक बार फिर से शॉर्ट में बता देते हैं। देखिए, इसमें दो तरह की भर्ती आती है, एक ग्रेजुएशन की ग्रुप ए वाली, ठीक है, दूसरी आती है ग्रुप बी वाली। तो जो ग्रुप ए वाली थी उसमें जो आपकी भर्ती थी डीएचओ की थी, जिसमें पाठ्यक्रम सेम रहेगा अगर ये भर्ती आई तो, और मतलब ग्रेजुएशन लेवल वाली। और जो ग्रुप बी वाली होंगी STA की, वो अलग विभाग से अलग अलग पदों पे भर्तियां आती हैं। तो इसमें अलग अलग पाठ्यक्रम आप लोगों को देखने को मिलता है। ग्रुप ए का पाठ्यक्रम अलग होता है, ग्रुप बी का अलग होता है। तो जिस विभाग से जिस हिसाब से भर्ती आएगी उस विभाग में उसी हिसाब से SYLLABUS के आधार पर परीक्षा कराई जाएगी, ठीक है। तो ये हो गई पूरी जानकारी। ऐसे लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। नमस्कार।